साई वसंसाह दर्बार के गादिसर साई काली राम सहब ने इस साल हरीद्वार के साथ ही पहली बार वरंदावन में लगाया दर्बार निकाली पालकी आत्रा और बहराना सहब जलाई जूलन जी जोत मचाई जूलन जी मौज नामक कारिक्रम कई वर्सों से साई वसन सा दर्बार की पहचान रही है आईए देखते हैं इस बारे में अधिक जानकरी सबी को जैजे वसन शा जैजे पारुशा जैजे श्रीरादे जैजुलिलाल हर हर महादेव समस्तुलासनगर की संगत को मेरा प्रणाम और बहुत ही खुशी का अफसर है आज हमारी मीडिया यहां मौजूद है और सद्गुरु दर्वेशो की कृपा दया से आश्यवाद से जूलन जी मौज श्रीविंद्रवन धाम और हरीतवार दोनों मेले आज सुख से संपन हुए कल का जो कारिक्रम बचा हुआ है पूजे पालकी साथ की यात्रा साहब है बाबा का जला भी शेक होगा महापुर्शो की कृपा से इतियास में पहली बार श्रीविंद्रवन धाम में भगवान जुलेलाल की वसंद्शा दरवार की तरफ से जोत जगी कृपा हुई रहमत हुई दया हुई आश्रीवाद हुई श्री रादे कृष्ण भगवान की कृपा हुई रहमत हुई साथी साथ बगवान जुलेलाल की अपार कृपा हम पर रही जो ये मेला दोनों मेले हरिद्वार के भी मेले पूज बेराने साहिब दोनों सुख से संपन हुए आप समस्त वुलासनगर की अन्य देशों की संगत को इस मेले की बहुत बहुत शुपकामनाय दुआएं आशिवाद और हमेशा खुश रहिए मस रहिए आबाद रहिए जै वसंशा जै पारुशा रख रोडी वारत जै जु वशंशा दर्बार के सभी भवखतों का स्वागत करने का उनसे मिलने का और मैं हवेशा कहती हूं वसंशा दरबार में जितने भी भवख्त है वो सब बड़े प्रेमी है, बहुत उत्सा रहता है उन्में, तो यहां ब्रंदावन में आए और उत्साहा उनके बीतर देखने क में आपको मिला तो बड़ी खुशी और बड़ी प्रसनता हुए जिए देखो चाहने वाले तो सब ठाकुर जी के कोई किसी व्यक्ति का चाहने वाला नहीं और होना भी नहीं चाहिए क्योंकि हम सबका उद्देश एक ही होता है सबको ठाकुजी से जोड़ना तो वहां लोग पहले से ही संतों की मुझे लगता है वहां संतों का आशिरवाद बहुत है अलग-अलग महापुर्शों का आशिरवाद है तो जितने अभी लोग भागवत से जुड़े या अभी भी जो सत्संग से जुड़े रहते हैं उन सबको बस मेरा यही कहना है कि सत्संग सुनते रहो जितना आप सत्संग सुनेंगे उतना ही आप अपने जीवन को देखेंगे कि वो उन्नती की ओर जा रहा है तो सभी भक्तों को मेरे कोनार अपना शहर अपनी बाते हैं